गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेके आ रही हूँ दोस्तों, जिसमें बताया जाएगा कि आप अपने घर से, अपने परिवार से, अपने व्यवसाय से, अपने जितनी भी नकारात्मक शक्तियाँ हैं उनको हम तुलसी के द्वारा कैसे बाहर निकाल सकते हैं। दोस्तों, हमारे जीवन में तुलसी जी का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है सुख समृद्धि बढ़ाने में दोस्तों। इसके साथ ही साथ आज हम ये बताएंगे कि तुलसी जी का पौधा तो बहुत ही पवित्र और शुद्ध माना जाता है और लक्ष्मी का भी प्रतीक माना जाता है दोस्तों। बोला जाता है कि जिस घर में तुलसी का वास होता है वहाँ कभी भी दरिद्रता नहीं आती है, सुख समृद्धि रहता है और बहुत धन्य धान्य से भरा रहता है दोस्तों। और आज हम तुलसी जी के बारे में ही आज पता करेंगे कि तुलसी माँ का पौधा या उनका जड़ कैसे उपयोग करके हम अपने घर परिवार के या व्यवसाय में या तो प्रतिष्ठान में जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं दोस्तों। क्योंकि जो तुलसी जी का पौधा है वो लक्ष्मी का ही स्वरूप है और जिस घर में रहता है उस घर में बरकत सदैव बनी रहती है दोस्तों। आज हम इस वीडियो में ये बात जानकारी प्राप्त करेंगे और इसके साथ ही साथ ये भी वास्तु टिप्स भी बताएंगे कि आप तुलसी जी का किस प्रकार प्रयोग करके आप अपने घर को, परिवार को, अपने जीवन को एकदम सुंदर और एकदम स्वच्छ और बहुत ही सुखमय बना सकते हैं दोस्तों। वास्तुशास्त्र में सभी नियम ऊर्जा सिद्धांतों के आसपास घूमते रहते हैं, अर्थात किसी भी स्थान पर, चाहे वो घर हो, प्रतिष्ठान हो, दो तरह की ऊर्जा विचरण करती हैं। पहला सकारात्मक, दूसरा नकारात्मक। सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण भवन में रहने वाले सदस्य हर तरह से प्रसन्नता से, सुख से परिपूर्ण होते हैं, जबकि जिस भवन में नकारात्मक ऊर्जा रहती है उसमें रहने वाले लोग सदा दुखी रहते हैं। इस प्रकार वास्तु दोष निवारण के लिए अब उपाय खोज लिए गए हैं दोस्तों, जिसमें कि आपको घर में नहीं कोई बदलाव करना पड़ता है, घर नहीं तोड़फोड़ करना पड़ता है, बल्कि इसमें इस तहत में फेंग शुई, पिरामिड विज्ञान, जल थेरेपी, मिरर थेरेपी, अन, अनेक पद्धतियां ऐसी पूरे विश्व में अपनाई जाने लगी हैं कि निम्नलिखित उपायों को अपनाकर नकारात्मक भवन को बिना तोड़े ही वहां से सकारात्मक ऊर्जा का संचार किया जा सकता है दोस्तों। इसमें ये बताया जा रहा है कि अगर यदि आपके भवन के मुख्य द्वार में किसी नकारात्मक दिशा में पड़ता है तो दाईं या बाईं ओर श्यामा काला तुलसी आ, का एक पौधा लगा दे दोस्तों, या अगर श्यामा तुलसी ना मिले तो ग्रीन वाली तुलसी, हरी तुलसी भी आप लगा सकते हैं। इससे वह अपनी नकारात्मक शक्ति को दूर करके सकारात्मक और जितनी भी अच्छाइयाँ हैं, जितने भी सकारात्मक विचार हैं, वो घर के अंदर आएँगी और मेन गेट से नकारात्मक शक्तियाँ जो हैं वो समाप्त हो जाएँगी और आसानी से घर जो है सकारात्मक बन जाएगा दोस्तों। ये आप करके देखिए, अगर श्यामा तुलसी नहीं मिलती हैं तो आप ग्रीन तुलसी भी लगा सकते हैं मेन गेट पर, चाहे वो दाईं तरफ़ हो चाहे बाईं तरफ़ हो, आपको जहाँ स्थान मिले वहाँ आप लगाइए और उनकी पूजा करिए। इससे कि घर में या कहीं भी आपके परिवार में, घर में जो भी नकारात्मक शक्तियाँ हैं, नकारात्मक ऊर्जा है, वो शीघ्र अतिशीघ्र दूर हो जाएगी दोस्तों। ये किया हुआ चीज़ है, आप करके देखिए और उसका फ़ायदा देखिए, फिर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए दोस्तों। इसी तरह दोस्तों, अगर रात में आपको बहुत बुरे बुरे सपने आते हैं तो तुलसी जी के पाँच पत्ते अपने तकिए या सिराने सात दिन तक रख दें और देखते और देख देखेंगे कि तुलसी के पत्ते रखने के बाद आपके जितने भी बुरे सपने आते हैं वो धीरे धीरे आने बंद हो जाएँगे। लेकिन ये क्रिया आपको सात दिन के बाद बदलनी पड़ेगी। कहने का तात्पर्य ये है कि बिस्तर के नीचे या तकिए के नीचे पाँच तुलसी जी का पत्ता रखना होगा और सात दिन के बाद उसको हटाकर या जल में प्रवाहित करके दूसरा नया तुलसी जी का पत्ता रखेंगे। तो आपको जितने भी बुरे सपने आते हैं, बुरे विचार आते हैं, वो शीघ्र अतिशीघ्र दूर होने लगेंगे दोस्तों। ये भी क्रिया अपनाई हुई है, आप एक बार कर कर देखें, लेकिन करें, लेकिन विश्वास से करें। विश्वास ऐसी शक्ति है जिससे कि बड़े बड़े लोग बदल जाते हैं, बड़ी बड़ी शक्तियाँ बदल जाती हैं, नकारात्मक सकारात्मक में बदल जाएगी दोस्तों, आप करके देखिए। और दूसरी बात ये है कि तुलसी जी का जड़ अगर आप घर में रखते हैं तो घर में जितनी भी बुरी नकारात्मक ऊर्जा है वो घर से बाहर चली जाती है और शीघ्र ही शीघ्र आपके घर में सुख समृद्धि आती है दोस्तों। ये भी किया हुआ चीज़ है दोस्तों, मैंने इसको खुद किया है, आप भी करके देखिए, आपके घर में बहुत ही सुख समृद्धि आएगी। लेकिन ये है कि थोड़ा समय लगता है, लेकिन आप विश्वास के साथ करेंगे तो ये आजमाई हुई चीज़ है दोस्तों। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि सही है या गलत है। तीसरी बात ये है कि आपके ऊपर कोई बाह्य बाधा हो या टोना टोटका है, जो भी आपके नकारात्मक आपके ऊपर शक्ति है, तो क्या करिए कि तुलसी जी के जड़ को हरे कपड़े में ताबीज बनाकर भुजा में बांध लें, ताकि आपके ऊपर जो भी नकारात्मक ऊर्जा है वो हट जाती है और व्यक्ति स्वस्थ और निरोग होने लगता है। ये भी आजमाया हुआ टोटका या तरीका है दोस्तों। आप इसको विश्वास से करें और दिल से करें। दिल से करेंगे तो आपका जितना भी कष्ट है, जितना भी दुख है, वो तुलसी माँ स्वयं निवारण कर देंगी, तुरंत ही दूर कर देंगी दोस्तों माँ। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप ढेर सारा प्यार दीजिए, कमेंट लिखिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you thank you so much.